दोस्तों, आज हम करने वाले हैं Zebronics ZEB Juke Bar 9500 WS Pro Dolby 5.1 surround bar का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। जेब्रोनिक का रिसेंटली लॉन्च होने वाला ये साउंड बार आपको अमेज़न में देखने को मिलेगा और मैंने इस साउंड बार को अमेज़न से परचेस किया है, जिसकी प्राइस 16,999 रुपीज है, यानी कि 17,000 के आसपास में आपको मिलने वाला है। अब दोस्तों, ये जो प्राइस है ये करंट टाइम प्राइस है, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। हो सकता है आने वाले टाइम में ये प्राइस इंक्रीज हो या डिक्रीज। तो आपको इसका करंट प्राइस जानना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं, आपको करंट टाइम प्राइस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, इस तरह का बॉक्स पैकेजिंग के साथ मेरे पास में ये आया है, जिसकी वेट 10.9 केजी है। बॉक्स के अंदर आपको एक और बॉक्स देखने को मिलेगी जो जेब्रोनिक के ब्रांडिंग के साथ उसके फीचर्स को मेंशन करती है। बॉक्स के चारों तरफ इस साउंड बार के फोटोज और फीचर्स आपको मेंशन देखने को मिलेगी और बॉक्स के अंदर आपको साउंड बार, सैटेलाइट स्पीकर और सबवूफर देखने के साथ साथ इसके सारे एसेसरीज और फिटिंग्स एसेसरीज आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं इसकी साउंड बार की। तो यहाँ पर आप सामने की तरफ देख सकते हैं जेब्रोनिक के लोगो के साथ मेटल ग्रिल डिजाइन देखने को मिलेगा और बाकी जो बॉडी है वो शाइनिंग ब्लैक प्लास्टिक बॉडी है, जिसकी लंबाई और इसकी वेट काफी ज्यादा है। इसके बाद आपको दो सैटेलाइट स्पीकर देखने को मिलेंगे जो वायरलेस सैटेलाइट स्पीकर हैं, मगर एक वायरलेस स्पीकर में आपको लगभग 12 से 14 फीट का वायर देखने को मिलेगा जो दोनों सैटेलाइट स्पीकर को कनेक्ट करने पड़ते हैं। और इसके अलावा एक पावर एडेप्टर मिलेगा जिसके जरिए इस सैटेलाइट स्पीकर को आपको पावर देनी होती है। इसके बाद में आती है सबवूफर जो वुड की बनी हुई है और शाइनिंग ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेगी, जिसके लेफ्ट साइड में आपको सबवूफर देखने को मिलेगा और सामने के तरफ बेस रिफ्लेक्टर होल देखने को मिलेगा। सबवूफर के सामने की तरफ आपको जेब्रोनिक की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी और नीचे की तरफ आपको रबर फुट जिसके जरिए ये टेबल में या फ्लोर पे फिक्स बैठ सके। इसी तरह का ग्रिप आपको सैटेलाइट स्पीकर में भी नीचे की तरफ देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आपको ट्राइपॉड थ्रेड देखने को मिलेंगे। तो सैटेलाइट स्पीकर को आप टेबल माउंट कर सकते हैं या फिर ट्राइपॉड स्टैंड यूज करके इसको ट्राइपॉड में भी सेट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको वॉल माउंट का ब्रैकेट भी मिलेगा, तो वॉल माउंट भी कर सकते हैं। साउंड बार के पीछे की तरफ आपको सारे कनेक्टिविटी ऑप्शन मिल जाएंगे, चाहे वो यूएसबी पोर्ट हो, एचडीएमआई पोर्ट हो, ऑप्टिकल इन पोर्ट हो, ऑक्स पोर्ट हो और पावर पोर्ट। साउंड बार को भी टेबल में रखने के लिए प्रोविजन दिया हुआ है, मगर आप चाहें तो इस साउंड बार को भी वॉल माउंट कर सकते हैं ब्रैकेट के जरिए। तो वॉल माउंट ब्रैकेट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों आपको एक एचडीएमआई केबल देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने टीवी के एचडीएमआई ईआरसी से इस साउंड बार को कनेक्ट कर सकते हैं या फिर ऑप्टिकल केबल के थ्रू भी आप इस साउंड बार को कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इस साउंड बार से डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस जैसी साउंड का एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं, ऑक्स केबल के थ्रू भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं या फिर ब्लूटूथ के साथ में भी कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें दिया गया ब्लूटूथ वर्जन जो है वो 5.0 का है। दोस्तों इस साउंड बार में टोटल 5 ड्राइवर दिए गए हैं, जो हर एक ड्राइवर 75 वाट का है और इसकी जो सबवूफर है वो 150 वाट का है। तो टोटल आउटपुट जो है इस सिस्टम का 525 वाट का है। ओवरऑल लुक और डिजाइन की बात किया जाए तो बिल्ड क्वालिटी इसकी काफी अच्छी है। साउंड बार के लेफ्ट और राइट साइड में आपको इस तरह का डिजाइन देखने को मिलेगा जो बेसिकली जेब्रोनिक के बहुत सारे साउंड बार में आपको देखने को मिलेगा। वहीं लेफ्ट साइड में आपको फिजिकल कंट्रोल बटन भी देखने को मिल जाएंगे, तो उन बटन के जरिए भी जो है इस साउंड बार को आप कंट्रोल कर सकते हैं। इस साउंड बार को कंट्रोल करने के लिए आपको रिमोट भी मिलेगा, तो रिमोट में आपको सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सभी तरह के कंट्रोल आपको इस रिमोट में देखने को मिल जाएंगे, जिसमें volume up and down, bass and treble controller, centre channel control और उसके बाद में सराउंड चैनल कंट्रोल बटन आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑडियो मोड देखने को मिल जाएंगे, तो आप अपने हिसाब से म्यूजिक सुनते वक्त या फिर मूवी देखते वक्त अपने हिसाब का मोड को सिलेक्ट करके अपने हिसाब से बेस्ट साउंड का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। दोस्तों ओवरऑल रिमोट का बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छा है। यहाँ पर आपको ट्रिपल ए बैटरी भी मिल जाएगी, तो आपको अलग से बैटरी लेने की जरूरत नहीं है। ओवरऑल प्रोडक्ट की बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की बात की जाए तो काफी प्रीमियम है और इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी जबरदस्त है। ये तो हुए प्रोडक्ट के स्पेक्स एंड स्पेसिफिकेशन। अब बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस की। तो सबसे पहले इस साउंड बार को मैं सेटअप कर लेता हूं, उसके बाद में हम सुनेंगे इसका ऑडियो सैंपल ब्लूटूथ के साथ और साथ ही साथ हम देखेंगे यहाँ पर Dolby digital, Dolby digital plus जैसी मूवी का साउंड एक्सपीरियंस। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने टेम्परेरी टेबल पे ही साउंड बार, सबवूफर और सैटेलाइट स्पीकर को पावर दे दिया है और रिमोट से हम करेंगे इसको पावर ऑन। तो पावर ऑन करते ही आपको साउंड बार में डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, जो मेटालिक ग्रिल के अंदर आपको वो डिस्प्ले देखने को मिलेगी। यहाँ पर सबसे पहले हम ब्लूटूथ कनेक्ट करके यहाँ पर ब्लूटूथ के जरिए साउंड टेस्ट करने वाले हैं।
Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to until you go slow, slow, slow. You don't, you don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come. Give me all you got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling.
तो दोस्तों यहाँ पर आपने सुना ब्लूटूथ के थ्रू मैंने यूट्यूब पे कुछ कॉपीराइट फ्री कंटेंट आपको सुना है। तो यहाँ पर जो ऑडियो आपने सुना है वो कंप्रेस ऑडियो है और इस ऑडियो के जरिए आप रियल एक्सपीरियंस नहीं कर पाएंगे इस साउंड बार का। और मैंने जो फील किया है इस साउंड बार से वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों इस साउंड बार में आपको बैलेंस ऑडियो सुनने को मिलेगी, चाहे वो हाई नोट हो, मिड या लो नोट। इस साउंड बार में आपको पावर डिस्ट्रीब्यूशन काफी बढ़िया से मेंटेन किया गया है, जिसकी वजह से आपको हाई नोट और मिड नोट काफी क्लियर सुनने को मिलते हैं। लो नोट जो है आपको ओवर सुनाई नहीं देगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो बेस है काफी कंट्रोल बेस है और आप बेस को फील कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों रिमोट में बेस कंट्रोल दिया है, ट्रिबल भी कंट्रोल दिया है, तो आप अपने हिसाब से आपको अगर बेस चाहिए तो यहाँ पर फाइव लेवल तक का बेस इंक्रीज कर सकते हैं या फिर माइनस फाइव लेवल तक भी बेस को डिक्रीज कर सकते हैं। उसी तरह से आप ट्रिबल को भी लेवल फाइव तक इंक्रीज कर सकते हैं और माइनस फाइव तक भी डिक्रीज कर सकते हैं। तो आपके हाथ में ये कंट्रोल है, आपको जिस तरह का म्यूजिक चाहिए आप उस तरह से सेटिंग कर सकते हैं। तो ये तो हो गया यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात। अब हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे 5.1 सराउंड साउंड डॉल्बी डिजिटल या डॉल्बी डिजिटल प्लस जैसे कंटेंट का साउंड एक्सपीरियंस सुन के। तो यहाँ पर नेटफ्लिक्स पे मैं हॉलीवुड के कुछ कंटेंट देख रहा हूँ और इस साउंड बार को मैंने ऑप्टिकल केबल के थ्रू कनेक्ट किया है। फिलहाल इस साउंड बार को मैं टेस्ट कर रहा हूँ अपने प्रोजेक्टर के साथ में। प्रोजेक्टर में आपको किसी भी तरह का H D M I, A R C या फिर ऑप्टिकल आउटपुट का ऑप्शन नहीं रहता है। तो यहाँ पर मैंने फाइव टीवी स्टिक के जरिए कन्वर्टर का यूज किया है और कन्वर्टर के साथ ऑप्टिकल केबल के थ्रू जो है यहाँ पर मैं डॉल्बी डिजिटल वाली कंटेंट जो है, ऑडियो फॉर्मेट जो है वो मैं प्ले करने वाला हूँ। तो सबसे पहले सुनते हैं कुछ मूवीज के साउंड, इसके बाद में मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस बताऊंगा।
We'll do an emergency vertical takeoff at max RPM. Number two's not speeding up.
सीता।
तो दोस्तों यहाँ पर आपने मूवी के जो भी साउंड सुने हैं, डेफिनेटली ये साउंड जो है आपको यूट्यूब पे कंप्रेस ही सुनने को मिलेंगे, मगर मैंने जो एक्सपीरियंस किया है वो आपको मैं बताने वाला हूँ। तो जैसे कि मैंने पहले कहा कि इस साउंड बार में आपको हाई नोट और मिड नोट का बैलेंस काफी बढ़िया है, तो यहाँ पर आप डायलॉग्स काफी क्लियरली सुन सकते हैं, साथ ही साथ जो म्यूजिक होता है उसको भी फील कर सकते हैं। यहाँ पर बेस का परफॉर्मेंस उसी तरह है, किसी भी तरह से ये वॉइस में या फिर म्यूजिक में आपको ओवर पावर नहीं लगता है और कम वॉल्यूम पे भी आप डायलॉग्स को क्लियरली सुन सकते हैं। यहाँ पर बेस और ट्रेबल का आपको बैलेंस कंट्रोल सुनने को मिलेगा, जिसके जरिए आप छोटी से छोटी नोट को भी क्लियरली सुन सकते हैं, जैसे कि किसी कांच का टूटना या फिर किसी मेटल का साउंड आप क्लियरली सुन सकते हैं। बेस इस साउंड बार में आपको ओवर पावर नहीं लगती है। इसका मतलब ये है कि जब आप बेस को इंक्रीज करते हैं तो वो बेस जो है आपको वॉइस में सुनाई नहीं देती है, वो सिर्फ और सिर्फ आपको फील होती है। तो कुल मिला के इस साउंड बार का जो एक्सपीरियंस है काफी जबरदस्त है। इस साउंड बार पे वॉल्यूम लेवल जो है वो 40 तक ही है और मेरा जो 12 बाय 12 का कमरा है तो यहाँ पर मैं 25 से लेके 30 लेवल तक में ही अपने कमरे में पूरी साउंड को फील कर सकता हूँ। इससे ऊपर जो है काफी ज्यादा लाउड हो जाता है, तो 12 बाय 12 कमरे के लिए 25 से लेके 30 लेवल तक का वॉल्यूम काफी है। इस साउंड बार को अगर आप फुल साउंड में सुनना चाहते हैं तो कम से कम 18 फीट का जो है आपका हॉल होना चाहिए। इस साइज का हॉल अगर रहेगा तो वहां पर आप 40% के वॉल्यूम में भी काफी अच्छा साउंड का एक्सपीरियंस आप कर सकते हैं। आपको इस साउंड बार से बेस, ट्रिबल और क्लियर वोकल सुनने को मिलेगा, जिससे आपको म्यूजिक या फिर मूवी देखने का एक्सपीरियंस काफी ज्यादा बढ़िया मिलने वाला है। तो दोस्तों ये था Zebronics ZEB Juke Bar 9500ws Pro Dolby 5.1 Soundbar का अनबॉक्सिंग और रिव्यू। उम्मीद करूंगा दोस्तों कि ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस साउंड बार को लेके कुछ डिटेल्स अगर मुझसे छूट गई हैं और आप उसे पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आज का वीडियो बस इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।